Hello and welcome to TV का PATAKA. दोस्तों, सीरियल yeh rishta kya kehlata hai में अब आएगा सबसे बड़ा मोड़, क्योंकि यहाँ पर जो शादी होने वाली है abhira और armaan की, उससे पहले madhav करेगा abhira और armaan को एक। हाथ जोड़कर armaan मांगने वाला है abhira से माफी। abhira के सामने सर झुकाकर armaan abhira से माफी मांगेगा और ये माफी मंगवाएगा कोई और नहीं बल्कि madhav, क्योंकि madhav बताएगा armaan को कि abhira जैसी जीवन संगिनी, जीवन साथी तुमको सात जन्मों में भी नहीं मिल सकती। क्या होने वाला है और कैसे होने वाला है, चलिए पूरी खबर हम आपको हमारी इस रिपोर्ट में बताएंगे। लेकिन अगर नहीं किया है अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब, आप ज़रूर करें और बेल आइकन को भी आप ज़रूर दबा दें। दोस्तों, सीरियल yeh rishta kya kehlata hai में यहाँ पर madhav के बारे में पता लग जाएगा अब armaan को और abhira को। ऐसे में दोनों जाएंगे madhav से मिलने और यहाँ पर madhav इन दोनों को देखकर इन दोनों से बहुत बड़ा वादा मांगने वाला है। madhav इन दोनों से कहने वाला है कि देखो, तुम दोनों की शादी नहीं टूटी है, नहीं खत्म हुई है तुम दोनों की शादी, और तुम दोनों को जिंदगी साथ बितानी चाहिए। abhira जैसी जीवन संगिनी तुमको नहीं मिल सकती। रूही तुम्हारी जीवन साथी नहीं है। जो गलती मैंने अपनी जिंदगी में की वो तुम मत करना। परिवार के लिए अपने प्यार की बलि मत चढ़ाना। और ऐसे में यहाँ पर madhav ये भी बताएगा armaan को कि कैसे abhira ने हर बार तेरी खुशियों के लिए, घर की खुशियों के लिए, परिवार के लिए कुर्बानी दी है। जिसके बाद madhav के सामने abhira से हाथ जोड़कर माफी मांगेगा armaan और ये कहेगा कि वो abhira के साथ अपने रिश्ते को जन्मों तक निभाएगा। इन शॉर्ट, वो abhira से अब सबके सामने शादी करेगा और कह देगा कि मैं रूही से शादी नहीं करूंगा पापा। दोस्तों, साफ है कि अब madhav ही इन दोनों को एक करेगा। कितने एक्साइटेड हैं आप ये सब देखने के लिए, हमें कमेंट्स में आप ज़रूर लिखकर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।